નમસ્કાર, બીબીસી ગુજરાતીના ફેસબુક લાઈવ પેજ ઉપર આપનું સ્વાગત છે. સંજય લીલા ભણસાલીની film padmavati રિલીઝ થવાના આરે છે, એવામાં જે રાજપૂત સમાજના લોકો છે એમનો આ ફિલ્મની સામે વિરોધ છે, એની રિલીઝની સામે વિરોધ છે. આવો જાણીએ કે આ શું વિરોધ છે. સર, આપ મુઝે ये बताएं, અમારી સાથે અત્યારે લોકેન્દ્ર સિંહ છે જે અત્યારે આપણી જોડે વાત કરશે. સર, મુઝે આપ ये बताएं कि अ, ये अ, क्या इश्यू है, आप लोग padmavati film का अ, क्यों विरोध कर रहे हैं?
देखिए, सोलह सोलह हजार स्त्रियों के साथ में अपनी जान न्यौछावर करने वाली को अगर आप अलाउद्दीन खिलजी जैसे व्यक्तित्व के की प्रेमिका दिखाने की कोशिश करेंगे तो क्यों बर्दाश्त करेगा? कब तक हम बर्दाश्त करेंगे? और सबसे बड़ी बात, जिस तरह से अपमानित किया जा रहा है, जिस तरह से भंसाली जी की आदत पड़ गई, चाहे वो बाजीराव मस्तानी हो चाहे रामलीला। अब
लेकिन सर, आप क- कैसे, कौन से बेसिस पे आप ये कह रहे हैं कि इस film में padmavati को?
28 जुलाई को ranveer singh का एक बयान था अखबार वालों के माध्यम से ही पिछले साल कि अगर अंतरंग दृश्य, दो इंटीमेट सीन अगर मुझे deepika padukone के साथ में दिखाई जाएं तो मैं विलेन नहीं, विलेन से और भी नीचे जाकर भी कोई रोल प्ले करने को तैयार हूं। हो सकता है उनके संबंध क्या हैं, मैं उसकी विवेचना नहीं करता। मैं विवेचना इसकी भी नहीं करता कि भंसाली जी के बाप कौन हैं, उनके माँ क्या हैं, मेरे पिता का नाम महाराणा प्रताप।
सर, लेकिन ये मुझे, हाँ, लेकिन ये जो film है इसके, इसका जो विरोध हो रहा है उसका मुख्य कारण क्या है?
देखिए, इसका प्रमुखता से जिस पूरे देश में सभी जाति, धर्म, पार्टी लाइन से इतर जो विरोध होने का कारण है, और जो उमा भारती जी ने कहा कि ये राजपूत का नहीं, ये स्त्री का अपमान है, ये देश के सम्मान और स्वाभिमान को बरकरार रखने वालों का अपमान है, यही कारण है जिसके कारण हम सड़कों पर हैं।
આપણે અત્યારે રાજપૂત સમાજના લોકો જોડે વાત કરી રહ્યા છે. આપ આપના સવાલો લાઈવ ફેસબુક લાઈવ ઉપર, બીબીસીના ફેસબુક લાઈવ પેજ ઉપર પૂછી શકો છો. રાજપૂત સમાજના જે આગેવાનો છે, જે કાર્યકર્તાઓ છે એ એનો જવાબ આપશે. અત્યારે હું દાંતા, જે બા- ગુજરાતનું દાંતા સ્ટેટ છે, ડિસ્ટ્રિક્ટ છે, ત્યાંથી અ, વિરેન્દ્રસિંહ બડગુજર છે આપણી જોડે. તમે મને કહો કે ગુજરાતમાં કેવી રીતે આનું જે વિરોધ છે કેવી રીતે ચાલી રહ્યું છે?
ગુજરાતમાં જ્યારથી આપણે ટ્રેલર રિલીઝ થયું એના ત્યાં ત્યારથી જ આપણે વિરોધ કરવાનું ચાલુ કર્યું છે. બનાસકાંઠામાં બી આપણે અને લગભગ ગુજરાતમાં દરેક જિલ્લામાં, દરેક તાલુકામાં આપણે કલેક્ટર, કલેક્ટર, નાયબ કલેક્ટરને આવેદનપત્ર આપેલું છે અને જે તે થિયેટરના માલિકો છે એમને બી આપણે કહી ચૂક્યા છીએ. એટલે એ લોકો તરફથી પણ સારો એવો પ્રતિસાદ મળી રહ્યો છે કે ભાઈ
ના, પણ તમે ગુજરાતમાં શું કરી રહ્યા છો? આ જે film છે એ રિલીઝ ન થાય એના માટે તમે ગુજરાતમાં શું કરી રહ્યા છો?
અમે ગુજરાતમાં બાર તારીખે બહુ મોટું આંદોલન કરવાના છીએ અને એમાં સૌથી વધારે રાજપૂતો કે હિન્દુ સંગઠનો ભેગા થાય અને એનાથી સરકાર કે જે સેન્સર બોર્ડ છે એને ધ્યાન આવે અને ગુજરાતમાં નહીં, આવતા આગામી દિવસોમાં ઓગણીસ તારીખે લગભગ ઉત્તર ગુજરાતમાં બી અમે કરવાના છીએ. ગુજરાત, ઉત્તર ગુજરાત, મધ્યપ્રદેશ દરેક રાજ્યમાં કરી અને જે તે કરીને આ film રિલીઝ ના થાય એક તારીખે એના માટે અમે જી જાન લગાવી દઈશું.
તમે લોકો આપણે જે જયપુરમાં પણ ભણસાલી, સંજય લીલા ભણસાલી ઉપર એક અટેક થયો હતો, તો એ સંદર્ભે આપનું શું કહેવું છે? તમે કેમ એને વોયલન્સ પર, હિંસાના માધ્યમથી જ કેમ વાત કરી રહ્યા છો? તમે કેમ કોઈ અહિંસક માર્ગથી વાત નથી કરી શકી રહ્યા? આપકો કહેના હે? આપકા નામ?
ખુદ હતા.
महिपाल मकराना नाम है। मैं खुद था जहां आपने अभी एक क्वेश्चन पूछा कि हिंसा का क्या माध्यम, हिंसा का माध्यम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। मैं वहां गया था भंसाली से बात करने और हमारे जाते ही उन लोगों ने फायर कर दिए, हम पे तीन हवाई फायर करे। आप जा रहे हो, आपके घर में कोई घुस जाए बिना पूछे बिना परमिशन के, चैलेंज करके, वो भी आपकी माँ बहनों पे कोई चित्रण कर रहा है, गलत चित्रण है, और फिर भी हम बात करने जा रहे हैं राजपूत होके, कोई बात नहीं यार हम चलो बात करते हैं, और आप पे कोई अटैक करता है तो उसका क्या रिएक्शन होना चाहिए, जो रिएक्शन होना चाहिए वो हमने दिया। भंसाली जी पिट के इसीलिए गए, ज्यादा भी हो सकता था पर वो हमारे घर में आए हुए थे। हमने एक मेहमान की चलो जो भी है वो एक वो परंपरा निर्वाह करते हुए दो थप्पड़ मार के भेज दिया। अगर वो चैलेंज करके आते छाती ठोक के, के लड़ने आ रहे हैं तो शायद बहुत और ज्यादा उपचुक हो जाता उनके साथ।
આપણે વાત કરી રહ્યા છે રાજપૂત સમાજના જે આગેવાનો છે એમની જોડે. આપ આપના સવાલો ફેસબુક લાઈવ ઉપર પૂછી શકો છો. લોકો વાત કરી રહ્યા છે padmavati જે film છે એ રિલીઝ થવાની છે, એનો કેમ વિરોધ થઈ રહ્યો છે રાજપૂત સમાજ દ્વારા, એની એક વાત કરી રહ્યા છે. કરણી સેનાના જે ફાઉન્ડર છે આપણે એમની જોડે વાત કરી રહ્યા છે. સર, મુઝે આપ એક એક और सवाल का जवाब दीजिए, जब ये इश्यू है तो इसका कोई दूसरा रास्ता क्यों नहीं निकल सकता? क्यों आप कोर्ट में नहीं जाते?
देखिए देखिए, सूचना प्रसारण मंत्रालय में हमने ऑब्जेक्शन लगा रखा है, सेंसर बोर्ड में हमने ऑब्जेक्शन लगा रखा है। हम राजस्थान के हाई कोर्ट में भी आ, अपील कर रखी है, हमने अप्लाई कर रखी है, पर जब तक सेंसर बोर्ड से पास नहीं हो जाती, सब लोग हम वहीं तक का इंतजार कर रहे हैं। हमारे पास में लिखित में sanjay leela bhansali ने लिखित में हमें दिया है कि हम प्री सेंसर बोर्ड का समर्थन करते हैं, हम सपने में भी आ, दीपिका आ, padmavati और अलाउद्दीन खिलजी को प्रेम प्रसंग नहीं दिखाएंगे, और जब ये film लगाने वाले होंगे तो हम आपसे सहमति लेकर इसको आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, तो फिर क्या दिक्कत है? पर दिक्कत है, कुछ ना कुछ हेराफेरी है, कुछ ना कुछ बदमाशी है, कोई मन में खोट है, इसीलिए न वो दिखाना चाह रहे हैं, न वो कहीं से। आज पूरे गुजरात का राजपूत समाज के जो कांग्रेस, बीजेपी और हमारे निर्दलीय शंकर बापू, शंकर सिंह जी बापू, सभी लोग अगर ये कह रहे हैं कि इस film को बैन करना चाहिए तो फिर क्या दिक्कत है? देश के गृह मंत्री कह रहे हैं, देश के आ, सबसे बड़ा सहयोग जो आ, जिस बात को हम बढ़ाना चाहते थे, जिस बात को हम आगे ले चलना चाहते थे कि ये राजपूत का नहीं महिलाओं का अपमान है, और उसके लिए जो उमा भारती जी ने स्टेटमेंट दिया, मैं दीदी का धन्यवाद देता हूं।
सर, एक सवाल हमारे ऑडियंस की तरफ से आया है लाइव। सागर, શું છે સવાલ?
हमारे व्यूअर्स पूछ रहे हैं कि आप अ, करणी सेना ने film देखी नहीं, तो ऐसे कैसे नक्की किया जा सकता है कि film में कोई आपत्तिजनक कुछ बात होगी? और, और दूसरी बात यह है कि film, अ, ये जो विरोध हो रहा है, क्या करणी सेना ये एक पब्लिश, पब्लिसिटी स्टंट करना चाहती है?
film देखिए, पब्लिसिटी तो अब करणी सेना को जिस दिन थप्पड़ मारे थे उस दिन मिल चुकी है, वो दस महीने पहले की बात है। अब जब धरातल की बात है तब हमें पता है केस भी लग सकते हैं, मुकदमे भी हो सकते हैं, और हम इनसे दरकिनार करते हुए हम केस मुकदमों से बहुत दूर। आज तक करणी सेना के खिलाफ में एक भी मुकदमा नहीं है। भंसाली के थप्पड़ मारे वो भी मुकदमा दर्ज नहीं है हमारे खिलाफ में। किस लिए? सामाजिक तौर पर इस तरह से हमें समर्थन प्या-, प्राप्त है कि जिसके कारण से, और हम ये चाहते हैं, हो सकता है भंसाली के मन में कोई पब्लिसिटी स्टंट हो, हमें तो पब्लिसिटी हमारे को जितनी चाहिए होती है उतनी, आ, मिल चुकी है।
सर, दूसरा एक और सवाल है। सागर, શું છે સવાલ બીજો?
अ, अभी, अ, ज्यादातर नेता या राजनेता इसमें जुड़े, जुड़ते जा रहे हैं, तो ये गुजरात में अभी विधानसभा चुनाव है, क्या आपको नहीं लगता कि इसका फायदा उठाने के लिए लोग जुड़ रहे हैं?
देखिए, नुकसान कुछ है ही नहीं, ना नेताओं को नुकसान है ना हमें नुकसान है। आज अगर हमारे साथ में जुड़ रहे हैं, हमारे मुद्दे का समर्थन करते हैं, मैं तो मानता हूं ये हमारे सौभाग्य की बात है, ये एक खुशी की बात है कि उस मुद्दे की संवेदनशीलता, आ, समझ रहे हैं। अब सबको राजनीतिक फायदा नहीं हो सकता, सबको राजनीतिक फायदा नहीं हो सकता।
लेकिन सर, आपको, अ, सर,
कोई कांग्रेस में जाएगा, कोई बीजेपी में जाएगा, कोई निर्दलीय जाएगा, कोई शंकर सिंह बापू के साथ जाएगा, कोई, आ, अन्ना डीएमके के साथ चला जाएगा। जिसके साथ जाना हो वहां पर हम उसमें इंटरफेयर नहीं करते।
लेकिन आपको लगता है कि ये जो आपके अभी जो स्टेप्स अभी आप ले रहे हैं, जो एजिटेशंस कर रहे हैं, जो 12 तारीख को आप बड़ा कार्यक्रम कर रहे हैं, वो ये जो सारे कार्यक्रम हैं वो कहीं ना कहीं किसी भी तरह से गुजरात के चुनाव में वोटर्स को इन्फ्लुएंस करेंगे?
नहीं, मैं तो ये देख रहा हूं कि गुजरात शायद देश के लिए तय कर देगा। गुजरात से जो आवाज उठती है, मोदी जी देख रहे हैं, अमित शाह जी भी देख रहे होंगे, राहुल गांधी जी भी देख रहे होंगे इस सारे मामले को। सारी के सारे राजनीतिक दल इस बात को जब समर्थन दे रहे हैं तो फिर फैसला आएगा। शायद इंतजार है कि बारह तारीख को हम कितने खड़े हो पाते हैं। ये गुजरात के
सर, आपके लिए, आपके लिए एक और सवाल है, आपके लिए एक और ऑडियंस में से सवाल है। હું આપને બતાવી દઉં કે આપણે વાત કરી રહ્યા છીએ અ, રાજપૂત સમાજના જે આગેવાનો છે, કાર્યકર્તાઓ છે, એ લોકોની સાથે આપણે વાત કરી રહ્યા છીએ. padmavati film જે સંજય લીલા ભણસાલીની રિલીઝ થવાના આરે છે, એનો જે વિરોધ છે એના, એના વિશે બધા વાત કરી રહ્યા છે. આપ આપના સવાલો બીબીસી ગુજરાતીના ફેસબુક લાઈવ પેજ ઉપર લાઈવ પૂછી શકો છો. સાગર, શું છે સવાલ?
अ, एक, अ, कोई संस्था का कोई आगेवान था जिसने रा-, करणी सेना के नाम से मतलब, अ, मीडिया ने एक्सपोज किया कि वो पैसे बटोरना चाहता था, तो उस बारे में आप क्या कहेंगे?
ऐसा है, ऐसा ज-, जो आप जो संस्था के आगेवान की बात कर रहे हैं, हमसे जुड़ा हुआ ऐसा कोई भी आदमी नहीं है। आ, जो चीज चलती है मार्केट में उसकी कॉपियां खूब आती है, खूब सारी नकल आती है मार्केट में।
नकल कर।
और हमारी भी दो तीन नकल चल रही है जिनके नाम से लोग बाग बात भी करते हैं, आवाज भी उठाते हैं। जो मुद्दे हम रखते हैं वही मुद्दों पे वो बकवास करते हैं।
लेकिन क्या वो भी राजपूत समाज से हैं?
वो राजपूत समाज से ही है, इसीलिए तो वो लोग बाग उनको सुन रहे हैं। सेम समाज से है, सेम नाम से है। नाम मतलब कोई राष्ट्रीय निकाल रखा है किसी ने, कोई राजस्थान निकाल रखा है, आगे पीछे कुछ ना कुछ अटैच कर कर करणी सेना बना रहे हैं लोग बाग।
तो क्या आपको लगता है कि इस, इस क्या, क्या, तो क्या ये जो इसकी वजह से जो आपकी जो मूवमेंट है, जो आपका जो एजिटेशन है, उसको कहीं असर हो रहा है? क्योंकि जो आपने कहा कि आपकी डुप्लीकेट कॉपी घूम रही है, लेकिन वो भी है तो आप ही के समाज से।
दो पांच परसेंट दस परसेंट वो लोग डैमेज करते हैं कई बार हमें। जैसे अभी ब-, भाई ने बोला, भाई ने प्रश्न करा कि कहीं से डिमांड करी, तो लोग बाग अब हमारे नाम जैसे नाम मिलते जुलते नाम है, हम तक जो नहीं पहुंच पाते वो लोग वहां भी जाते हैं। जो नहीं पहुंच पा रहे हैं वो कहीं इजी गोइंग उनसे पहुंच मिल लेते हैं, तो उनसे डिमांड भी कर लेते हैं कि आप, तो उनसे वो पैसे की जिन्होंने डिमांड करी है वो हमसे कोई लेना देना नहीं है। वो लोग बाग उसका आनंद फायदा भी गलत तरीके से उठा रहे हैं।
તમે લોકોએ ક્યારેક અ, સંજય લીલા ભણસાલીને મળવાનો પ્રયાસ કર્યો છે વિરેન્દ્રસિંહ?
ના, અમે ગુજરાતી નહીં પણ અમારા અધ્યક્ષશ્રીને એ લોકો એમને મળીને આવ્યા હતા. જ્યારે ત્યારે એમના ઉપર હુમલો થયો એના પછી સમાધાન બી થયું હતું. એમને લેખિતમાં એવું લખીને આપ્યું હતું કે જ્યાર સુધી આ પિક્ચર હું તમે તમને લોકોને બતાવી નહીં દઉં અને તમે સંતોષ નહીં હો ત્યાં સુધી હું રિલીઝ નહીં કરું.
એક બીજો સવાલ અ, સર આપકે લીએ એક સવાલ એક ઓર હૈ સાગર.
क्या sanjay leela bhansali आपको film दिखाने के लिए मंजूर, मंजूरी दे दे कि हम आपको पहले film दिखाएंगे बाद में रिलीज करेंगे, तो क्या आप वो?
देखिए, हम पे, हम film नहीं देखते हैं। हमारा एक पैनल है जिसमें पांच इतिहासकार हैं, चार पत्रकार हैं और एक जज है। हम उन्हीं को दिखवाते हैं और उन्हीं से अप्रूव लेते हैं। अगर जोधा अकबर भी हमने रोकी थी तो उन्हीं के कहने से रोकी थी। अगर padmavati पर हमने विरोध जताया तो उन्हीं के कहने से हम विरोध जताते हैं। वो अथॉरिटी है, वो एक उस विषय के जो सब्जेक्ट है उस पर कमांड रखते हैं। तो इसलिए जो हमारे इतिहास के जो, जो प्रोफेसर हैं, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं, वो लोग film को देखते हैं और वो अगर देखते हैं और वो अगर उनको अगर कुछ भी गलती नहीं दिखती है तो फिर बाद में सोचेंगे इस बारे में।
और एक और सवाल है हमारे व्यूअर्स से कि यदि film रिलीज हो जाती है गुजरात में और देश भर में तो आगे की आपकी प्लानिंग क्या होगी?
देखिए, ये बारह तारीख को गांधीनगर, उन्नीस तारीख को लखनऊ, ये सब चीजें किस लिए है कि वो एक दिसंबर जो तारीख दी गई है वो तारीख आए नहीं। आज भी हम अनुरोध करेंगे इतनी जोर से एकत्रित होया जाए कि सांस लेने पे भूकंप आ जाए, तो फिर एक तारीख एक दिसंबर नहीं आने वाली है।
અ, રાજુભાઈ જાડેજા, તમે ગાંધીનગરથી છો. રમજુભાઈ, રમજુભાઈ જાડેજા ગાંધીનગરથી છે. રમજુભાઈ, ગાંધીનગરમાં કે પ્ર- કેવા પ્રકારનું અત્યારે અ, લોકોમાં એક જ્વાળા જોવા મળી રહ્યું છે આના માટે?
ગાંધીનગરમાં ઘણો ઉત્સાહ છે. ગામડે ગામડે મિટિંગો ચાલુ છે, એટલે એની મૂવમેન્ટ ગાંધીનગરમાં બહુ સારો પબ્લિક ભેગી થાય ઘણી બધી મોટી સંખ્યામાં.
તો તમે જ્યારે જાઓ તો તમે શું કહો છો લોકોને ભેગા કરવા માટે? તમે લોકો શું કહો છો એમને?
આ જ વાત છે મુખ્ય કે ઇતિહાસ સાથે જે ચેડા થાય છે એ ન થવા જોઈએ ને એમાં બધા લોકો બીજી પબ્લિક પણ સાથ આપે છે. ગઢવી સમાજ છે કે બીજા સમાજો પણ આમાં સાથ આપે છે.
તો પણ આ આખી જે વાત છે, આ વાત મહિલાઓ, મહિલાની ઉપર છે. padmavati રાણી મહિલા હતા, તો મહિલાઓની જે આખી વાત છે એમાં મહિલાઓ કેમ, આ સંસ્થામાં ક્યાંક મહિલાઓ કેમ દેખાતી નથી?
મહિલાઓ પણ આવશે, બાર તારીખે મહિલાઓ પણ આવશે, ઘણા બધા મહિલાઓ પણ આવશે.
અત્યારે सर इसमें वुमेन का पार्टिसिपेशन कितना है ओवरऑल इस पूरे एजिटेशन में?
देखिए, ये तो सारा महिलाओं पर ही है।
हम्म।
हम यहाँ पर स्नेह मिलन जो करने जा रहे हैं, वहां पर दीपावली के तौर पर भी हम लक्ष्मी की पूजा करते हैं, स्त्री की। हम मातेश्वरी की पूजा करते हैं, हम माते मातेश्वरी की पूजा करते हैं, वो भी स्त्री की।
પ્રોગ્રામ કર્યો મહિલાઓ ઘણા બધા.
और padmavati तो अगर अपमान है तो उस महिला जाति का अपमान ज्यादा है। क्या
तो सर आपकी मूवमेंट में महिला कहाँ है?
देखिए, अब ये तो अब ये तो एक झांकी है, अभी बारह तारीख बाकी है, बारह को दिखाते हैं कि हमारी महिलाएं कहाँ हैं, कितनी हैं, कितनी मजबूती से हैं।
सर, सूरत से हमारे एक व्यूअर पूछ रहे हैं कि दीपावली पे उन्होंने एक, एक आर्टिस्ट ने रंगोली बनाई थी जिसमें deepika padukone का फोटो था, तो उसमें लिखा भी नहीं था padmavati film के बारे में, तो फिर वो रंगोली उसकी नष्ट कर दी गई। इस बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, जौहर की जाला है, बहुत कुछ जलेगा। अगर रोकना है तो padmavati रोकी जाए। हम नहीं चाहते कोई तरह की हिंसा, कोई तरह का आ, कुछ दूसरा। हम बहुत शांतिप्रिय लोग हैं, बहुत अनुशासित आ, जाति समाज है हमारा राजपूत का, और हम चाहते हैं कि बहुत अनुशा, उस अनुशासन की परीक्षा नहीं ली जाए। और ये रंगोली तो बहुत छोटी चीज है, हमने सिर कटाए हैं इस इतिहास को बनाने के लिए। सोलह सोलह हजार स्त्रियां आग में जल चुकी हैं, क्या उस पर इस तरह से रंगोली दिखाने का अधिकार हम देने देंगे? अभी बात चलती है कि आपने थप्पड़ मारे, क्या हमारी बहन बेटी पर इज्जत उठाए? हम थप्पड़ मारने लायक नहीं है। हम नहीं चाहते इस तरह से थप्पड़ मुक्की। हम तो चाहते हैं film को बंद करो और ताकि शांति शांति शांति।
सर, तो आपको ये लगता है कि ये जो film है, अगर एक तरह एक बार ये मान लेते हैं कि sanjay leela bhansali ने history को बदलने की कोशिश की, डिस्टॉर्शन ऑफ history किया, एक बार मान लेते हैं कि चलो उन्होंने किया, तो अगर ये हो भी जाता है, अगर film रिलीज हो भी जाती है, तो क्या आपको लगता है कि राजपूत समाज के लोग उस film की बात मान लेंगे और जो इतिहास में लिखा है उसको झूठा मान लेंगे?
देखिए, पहला राजपूत और राजपूत का गुजरात में अंतर है। मैं बहुत इस बारे में चिंतित हूं और हम समाज सामाजिक तौर पर चाहेंगे कि वो एक तारीख नहीं आए।
એટલે તમે રાજપૂત બોલો, રાજપૂત નહીં.
एक तारीख पूरे देश प्रदेश में बहुत असमंजसपूर्ण स्थिति पैदा कर देगी। जिस तरह से आक्रोश है लोगों में, मैं मैं समझ रहा हूं कि होश खो देंगे लोग उस दिन, और वो तारीख न आए, मैं मानता हूं वो अच्छा रहेगा।
पूरा पूरा देश क्षत्रिय समाज की सराहना करता है, राजपूत की सराहना करता है, पर अभी वक्त है लोकतंत्र का, तो ऐसे रंगोली नष्ट कर देना, मारपीट करना, ये कितनी तौर पर उचित है?
देखिए, मैं उचित और अनुचित की बात नहीं करता, मैं बात करता हूं सोलह हजार स्त्रियां मर मिटी और उनको प्रेमिका के तौर पर अलाउद्दीन खिलजी की प्रेमिका दिखा देना, यह कहां तक उचित है? मैं कह रहा हूं कि अगर गलत तरीके से हम पर उंगली उठाए तो हम हाथ काटने का अधिकार नहीं रखते हैं क्या? पर हम हाथ नहीं काट रहे हैं, हम दो थप्पड़ मार रहे हैं कि तू यहां गलत जगह पर आ गया।
तो सर अभी लीगल फाइट आपकी क्या रहेगी? लीगल फाइट
आ, हम हाईकोर्ट में हैं, हम हाईकोर्ट में हैं। इमीडिएटली जब हमें आ, पता लग जाएगा कि भाई ये ये चीज इस तरह से हो रही है, हम कोर्ट से स्टे लाने की कोशिश करेंगे। हम सेंसर बोर्ड में हैं और सेंसर बोर्ड जब इसको पास करेगा, मैं मानता हूं हमको सुनेगा। और गृह मंत्री जी और उमा भारती जी ने, राजनाथ सिंह जी ने और उमा भारती जी ने जिस तरह से बयान दिए हैं, मैं ऐसा मानता हूं कि केंद्र सरकार भी चिंतित है। मैं मोदी जी से अनुरोध करूंगा, रोक दें इस film को, नहीं तो जौहर की ज्वाला है, बहुत कुछ जल जाएगा।
और गुजरात के राजनीति में आप कुछ फर्क लाएंगे इसकी वजह से?
गांधी जी का प्रदेश है, ओम शांति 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 वाला। उस शांति के उस प्रकांड स्थान पर कोई भी अशांति हो, मुझे तकलीफ होगी, हर एक को तकलीफ होगी। हम चाहते हैं कि गुजरात में इतनी बड़ी मजबूती से लोग खड़े हों, जो पिछले कई दिन से राजपूत समाज खड़ा नहीं हुआ है। हम चाहते हैं कि राजनीतिक तौर पर उसका फायदा हो, सामाजिक तौर पर हम संगठित हों, आर्थिक तौर पर भी हमारा फायदा हो। हम सब तरह के फायदे के लिए हम चाहते हैं बारह तारीख को सिर कटाए हमारे बुजुर्गों ने, अब सिर गिनाए से तय होगा, हम तय सिर गिनाने को तैयार।
तो ये जो film है padmavati की जो कंट्रोवर्सी है, उसका कुछ पॉलिटिकल बेनिफिट भी मिल सकता है समाज को?
पता नहीं, अब ये तो पॉलिटिकल लोग जाने, हम तो विशुद्ध तौर पर आ, हमारा तो नॉन पॉलिटिकल आउटफिट है और हम चाहते हैं कि उस आ, गैर राजनीतिक तौर पर उसका अगर फायदा मिलता है तो मिलना चाहिए, मिलना चाहिए।
यस सागर, एक सवाल बीजो।
जिस समय की बात कर रहे हैं हम, सोलह हजार स्त्रियों ने अपना त्याग दिया, तो उसी समय दूध पीती जैसी अंधश्रद्धाएं भी फैली हुई थी, तो करणी सेना उस बारे में बात क्यों नहीं करती?
देखिए, हम सारी उन बातों को बात करते हैं जो कुरीति थी, जो तरह की व्यवस्था थी, जो तरह के सुधार किए जा सकते हैं। अभी अभी मैं आ, आप ही के बीबीसी ब्यूरो चीफ से बात कर रहा था। हम कारगिल में जो हमारे बॉर्डर पर विधवाएं होती हैं उनके लिए काम करते हैं। हम महिला सशक्तिकरण के लिए, वीमेन एम्पावरमेंट के लिए काम करते हैं। हम राजनीतिक हम सामाजिक तौर पर गैर राजनीतिक हर उस व्यक्ति का साथ और समर्थन देते हैं और लेते हैं, और उसका एकमात्र कारण है श्री Rajput Karni Sena पर राजस्थान में कम से कम बहुत बड़ा विश्वास है, जो गुजरात में भी हमें मिल रहा है।
तो क्या Rajput Karni Sena में अभी थोड़े थोड़े दिन बाद या थोड़े समय बाद हमें महिला अग्रणी ऐसे इंटरव्यू देते हुए दिखेगी?
बरोबर बरोबर बरोबर, ये तो आपकी हमें जानकारी नहीं थी, नहीं तो आज ही यहीं पर ही आपके सामने ही आ, एक पोस्टर आप आ, नहीं ये पोस्टर नहीं, आ, padmavati के सम्मान में गुजरात की पद्मनीय मैदान में आपको एक पोस्टर दूंगा आपको आए दिन में, जिसमें महिलाओं ने दिया है, महिलाओं ने लिखा है, महिलाओं के द्वारा बयान है, महिलाएं उसको व्हाट्सएप कर रही है padmavati के सम्मान में गुजरात की पद्मनीय मैदान में।
Thank you, thank you very much. તો આ હતા રાજપૂત સમાજના આગેવાનો, લોકો padmavati film જે રિલીઝ થવાની છે એના વિશે વાત કરવા માટે અમદાવાદથી. આપ બીબીસી ગુજરાતીના ફેસબુક લાઈવ પેજ પર આવતા રહો, જોતા રહો. અમદાવાદથી રોક્સી ગાગડેકર, પવન અને સાગર પટેલ સાથે.
मैं सबसे अनुरोध कर रहा हूं।